Doraemon की सीरीज आप सबने देखी ही होगी और ये सीरीज आप सबका फेवरेट भी होगा। डोरेमोन हमेशा नोबिता को गैजेट देता रहता है। अगर मैं कहूं कि आप जिस नोबिता को देख रहे हैं वो अब इस दुनिया में है ही नहीं, तो आपको कैसा फील होगा? आप इस बात से शौक रह गए ना? क्या आपको पता है डोरेमोन एनिमे सीरीज को किसने बनाया और उनको डोरेमोन सीरीज बनाने का आइडिया कैसे आया? तो चलिए हम जान लेते हैं नोबिता का मौत कैसे हुआ। इसके बारे में जानने से पहले वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जापान के टोक्यो सिटी में रहने वाले नोबी परिवार के एक सदस्य का नाम नोबिता था, जिसका पूरा नाम नोबिता नोबी है और वह नौ साल का था। नोबिता के डैड का नाम नोबिसुके नोबी है और नोबिता के मॉम का नाम तामाको नोबी है। नोबिता को सिजोफ्रेनिया नाम की एक बीमारी थी। ये एक मानसिक बीमारी है। इस वजह से नोबिता बचपन से ही पढ़ाई में कमज़ोर था, इसलिए वो हमेशा अपने टीचर से डांट खाता रहता था और क्लास के बाहर खड़ा रहता था। नोबिता का अपना स्कूल में पढ़ाई में अच्छा परफॉर्मेंस ना होने के कारण घर में भी अपने मॉम डैड से डांट खाता रहता था। नोबिता खेल कूद में भी अच्छा नहीं था, इसलिए उसके दोस्त नोबिता को मारते पीटते रहते थे। नोबिता को तो अब इन चीज़ों की आदत सी हो गई थी, अब उसको इन सब से कोई फर्क नहीं पड़ता था। नोबिता के साथ इस तरह का बर्ताव होने के कारण वो मानसिक तौर पर ज़्यादा कमज़ोर हो गया था, पर उसने अपने ज़िंदगी में हार मानना नहीं सीखा था। वो अपनी ज़िंदगी ऐसे ही बिता रहा था, पर इसी बीच वो अपने आप को अकेला महसूस करने लगा था। इसलिए उसने अपने दिमागी दुनिया में डोरेमोन नाम का एक कैरेक्टर को बनाया और डोरेमोन के पास नए नए गैजेट होते थे, जिससे नोबिता को अपना लाइफ जीने में आसानी होता था। ये सारा चीज़ नोबिता के साथ नौ साल तक चला। जैसे ही नोबिता का उम्र सोलह साल हुआ, तब नोबिता का मेडिकल काउंसलिंग हुआ और नोबिता को बताया गया कि डोरेमोन जैसा कोई भी कैरेक्टर रियल लाइफ में नहीं है, यह बस तुम्हारा वहम है। इस सदमे को नोबिता बर्दाश्त नहीं कर पाया और नोबिता ने अपने डैड के गन से खुद को शूट कर लिया। यह घटना कितना सच है यह दावे के साथ तो मैं भी नहीं बता सकता, पर इंटरनेट पर एक र्यूमर यह भी है कि नोबिता की डेथ की यह स्टोरी डोरेमोन सीरीज का लास्ट एपिसोड था और इस वजह से डोरेमोन के क्रिएटर्स को उनके फैंस से कई हेट्स मिले भी थे। इसी वजह से इस एपिसोड को टीवी पर फिर से नहीं दिखाया गया। इंटरनेट पर एक और र्यूमर भी है कि नोबिता की डेथ के बाद डोरेमोन के क्रिएटर फुजिको एफ फुजियो को जब यह बात पता चली तब उन्होंने इस पर डोरेमोन एनिमे सीरीज बनाया। यदि आप डोरेमोन के टॉयज, टी शर्ट, बैग्स या कुछ भी ऑनलाइन बाई करना चाहते हैं तो बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में है। डोरेमोन की सीरीज में नोबिता रियल लाइफ कैरेक्टर है या नहीं ये तो मैं नहीं बता सकता, पर आप कमेंट में अपना आंसर दीजिए और इसके साथ यह भी बताइए कि नोबिता की वाइफ का नाम क्या है। वीडियो को शेयर करें और मैं आपसे मिलूंगा इसी तरह एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।